Hello everyone, welcome to my channel online GS by Diwakar. आप सभी लोगों के लिए यहाँ पे लिए देखिए बहुत ही गुड न्यूज़ है। गुड न्यूज़ इसलिए कि आप लोगों का जो बिहार का शिक्षक भर्ती का द्वितीय चरण था उसका भी कंप्लीट नोटिफिकेशन आ गया है और इसके बारे में हम लोग पूरा डिटेल से जानेंगे और इसके सिलेबस पे भी हम लोग चर्चा करेंगे। ठीक है, सारी कुछ डिटेल आपका इसी वीडियो में मिल जाएगा, तो वो वीडियो में लास्ट तक आप बने रहिएगा। आपने देखा होगा कि मॉर्निंग से एक आपका जो है वायरल हो रहा है जो नोटिस है, उसको मैंने भी आप लोगों को शेयर किया था, मैं आपके सामने उसको शो कर देता हूँ। टोटल देखिए यहाँ पे मेंशन किया गया, जो ऑफिशियल साइट है उससे हमने ये लिया, जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसका यहाँ पे मेंशन किया गया है उनहत्तर हज़ार सात सौ छः भर्ती टोटल ये है। इसके अलावा पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग में नौ सौ सोलह यानी कि टोटल सत्तर हज़ार प्लस जो है यहाँ पे भर्तियाँ हैं। जबकि जो मॉर्निंग में आप लोगों का चल रहा था उसको भी आप यहाँ पे देख लीजिए। ये देखिए मॉर्निंग में जो आप लोगों का चल रहा था वो ये था कि सिक्स टू एट तक सोलह हज़ार ही केवल भर्ती होगी और नाइन से टेन तक आपका एटीन थाउजेंड है यानी अठारह हज़ार है और नौ से दस तक का स्पेशल दो सौ सत्तर है और ग्यारह से बारह तक अठारह हज़ार पाँच सौ सतहत्तर है। ठीक है, और पिछला वर्ग का ये है टोटल। और ये देखिए पैटर्न तो ठीक है, पैटर्न आपका दो पार्ट में होगा, तो ये यहाँ पे मेंशन किया गया है। तो ये चीज़ें ये तो हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ गलतियाँ थी। छः से आठ तक जो है टोटल लगभग बत्तीस हज़ार सीटें हैं जो आपको मिलेंगी। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए आपके सामने सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि सीटों का विवरण टोटल आपके सामने क्या मेंशन किया गया, इकतीस हज़ार नौ सौ बयासी पद हैं। कब ये मध्य विद्यालय यानी कि आपका जूनियर वाला है सिक्स टू एट तक है। क्लियर हो गया, तो आपको यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना और आपके कौन-कौन से विषय में कितनी कितनी सीटें ये भी मेंशन है। जो अदर स्टेट के स्टूडेंट हैं उनके लिए यहाँ पे देखिए आपका अनारक्षित जो सीटें हैं टोटल सीटों पे ऐसा आप अपने दिमाग में मत रखिएगा। कुछ लोगों का ये रहता है कि अदर स्टेट में वो जाएंगे तो फाइव परसेंट का अदर स्टेटों के लिए कोटा है, तो ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट का एक, एक डिसीजन था, उसमें इन्होंने क्या कर दिया कि हर जगह से ये कोटा हटा दिया है। फिलहाल बिहार और यूपी में आपका कोई कोटा नहीं, तो आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं, चाहे आप अदर स्टेट के हों या बिहार से हों। तो यहाँ पे अनारक्षित जो सीटें हैं गणित और विज्ञान देखिए बाईस सौ बहत्तर हैं। अब इसमें देखिए ई डब्ल्यू एस की जो सीटें हैं पाँच सौ अस्सी हैं। ओ बी सी वर्ग में जो आपका है ये आपका एक हज़ार अट्ठारह है। देखिए इसमें देखिए आपका क्या है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग और पिछड़ा वर्ग ओबीसी में दो पार्ट यहाँ पे कर रखा है, अनुसूचित जाति हो गया, अनुसूचित जनजाति। अब देखिए यहाँ पे पिछड़े जो ओबीसी वर्ग में जो फीमेल है उनका अलग यहाँ पे सीट है, रिजर्व है। ठीक है, तो टोटल ये पद कितने हो गए, पाँच हजार आठ सौ पचास टोटल पद किसमें है, गणित और विज्ञान में।
ठीक, अब महिलाओं के लिए देखिए जो आरक्षण है, अब देखिए अनरिजर्व महिला के लिए अलग सीट यहाँ पे है, कितना है? तेईस सौ पंद्रह है। तो यानी कि जो अदर स्टेट की या आपके अनरिजर्व बिहार की जो महिलाएँ हैं उनके लिए बाईस, तेईस सौ पंद्रह ये पद मिल जाएँगे और बाईस सौ बहत्तर वो हो गए, ठीक है। तो यानी टोटल आपके पास कितने पद हो गए? लगभग पैंतालीस सौ सत्तासी पद जो है महिलाओं के लिए टोटल मिल रहे हैं, जबकि पुरुष के लिए कितना हो गया? बाईस सौ बहत्तर पद है, ठीक है। आरक्षण वाला जो इसमें महिला वाले में महिला अकेले आएँगी, कोई और इसमें जाएगा नहीं, ठीक है। अत्यंत पिछड़ा वर्ग जो महिलाएँ हैं वो ये यहाँ पे हो गया, पिछड़ा वर्ग की महिलाओं का ये है। तो ये अलग अलग विवरण यहाँ पे मेंशन किया गया, यानी टोटल जो सीट है वो छप्पन सौ आठ सीट है और इस तरह से टोटल लगभग ये आपका दस हज़ार के समथिंग सीटें हो जाएँगी। सामाजिक विज्ञान जो आपका एस एस टी है, यानी कि सोशल साइंस वाला, तो सोशल साइंस में देखिए एक चीज़ और आपका मेंशन किया गया है कि ज्योग्राफी या हिस्ट्री एज ए सब्जेक्ट आपका होना चाहिए, दोनों में से कोई एक आपको लेना है। तो 415 सीटें जो है ये आपका ई डब्ल्यू एस में है, सोलह सौ पच्चीस अनरिजर्व की हैं, सात सौ अट्ठाईस जो है ओ बी सी, ठीक है। यहाँ पे आप देख लीजिए टोटल इकतालीस सौ अस्सी हो गई। अब स्पेशल महिला में आ जाइए, महिला में सोलह सौ तिरसठ ये अनरिजर्व की महिलाओं की सीट है और टोटल जो सीट है वो चार हज़ार छत्तीस सीट है, ठीक है। तो आप जोड़ लीजिए कि लगभग कितने हो गए, आठ हज़ार सीटें हो गई। हिंदी में देख लीजिए सेम वही चीज़ है, सबसे ज़्यादा जो सीट आपको दिख रहा है वो किसमें दिख रहा है, आपका गणित और विज्ञान में, साइंस और मैथ में, ठीक है। अंग्रेजी में देखिए आठ सौ अट्ठानवे है, संस्कृत में चार सौ इकतालीस है, उर्दू में तीन सौ बासठ है। टोटल जो सीटें हैं यहाँ पे छः हज़ार दो सौ सड़सठ सीटें हैं, यानी सिक्सटी सेवन है, ठीक है। यहाँ पे आप टोटल देख लीजिए और ये टोटल सोलह हज़ार यहाँ पे हो गई, पंद्रह हज़ार यहाँ पे हो गया। और आपका जो विषय हो आप विषय में देख लीजिए, सामाजिक विज्ञान वाले यहाँ से देख लें, ठीक है। तो आपका यहाँ तक तो क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पे देखिए एक और चीज़ें मेंशन किया गया है कि महिलाओं के लिए अलग आरक्षण है, इसी तरह से जो पीएच कैंडिडेट है उनके लिए आरक्षण है, और जो स्वतंत्रता सेनानी है, और स्वतंत्रता सेनानी में यदि आपके दादा आपके नाना स्वतंत्रता सेनानी रहे हों तो भी आपको क्या है यहाँ पे आरक्षण का लाभ मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए मेंशन है पोता, पोती, नाती या नतनी, ठीक है। आपके नाना भी अगर स्वतंत्रता सेनानी है तब भी आपको उस आरक्षण का लाभ मिलेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या होंगे, ये राजपत्रित होंगे और ये वेतनमान जो आपका अट्ठाईस हजार प्रति माह होगा, ठीक है, ये मूल वेतन है और इसमें भत्ता उत्ता मिला के आपका और बढ़ जाएगा। और इसके अलावा देखिए पेंशन उंशन सब आपका अलग से, और दो वर्ष के लिए क्या होगा आपका परिवीक्षा के अधीन आप रहेंगे।
अब इसके बाद देखिए सिक्स टू एट आपने देख लिया, कितने पद थे, लगभग बत्तीस हज़ार पद। ठीक, अब देखिए नाइन टू टेंथ में आपका कितना हो गया, ये अट्ठारह हज़ार आठ सौ सतहत्तर पद हो गए। इसमें देखिए हिंदी है, अनारक्षित में तेरह सौ चौंसठ हो गए, ई डब्ल्यू एस में तीन सौ पैंतालीस, अत्यंत पिछड़ा में छः सौ अट्ठारह हो गए, पिछड़ा वर्ग में चार सौ सोलह हो गया, अनुसूचित जाति में पाँच सौ चौवालीस हो गया, अनुसूचित जनजाति में छत्तीस है। ठीक है, ये नाइन टेंथ यानी कि अब इसकी एलिजिबिलिटी भी आगे हम बात करेंगे तो आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। सबसे ज़्यादा प्रश्न कहाँ से पूछे जा रहे हैं इस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे, क्योंकि अभी जो आपका पिछला पेपर हुआ है अगर आपने उसको देखा होगा तो एक आइडिया आप डेवलप कर सकते हैं, एक आइडिया आपके मन में आएगा कि जो परीक्षा का पैटर्न है वो किस तरह से होगा। इसके अलावा जो चार ऑप्शन है वो भी हट गया है, सॉरी पांच ऑप्शन है वो हट गया, अब चार ही ऑप्शन आपका विकल्प में रहेगा। ठीक, इतना तो आपका क्लियर हो गया होगा। और जो आपको सबसे ज़्यादा फोकस करनी है कौन सी करनी है, एन सी ई आर टी और एस सी ई आर टी करनी है। ठीक, सबसे ज़्यादा यही फोकस करना है। इसके अलावा सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको पढ़ना ही है। अब देखिए नाइन टेंथ में यानी कि आप इसे जनरल भाषा में क्या कहते हैं, टीजीटी। तो टीजीटी में देखिए आपका विज्ञान में कितने हो गए, नौ सौ अट्ठाईस है अनरिजर्व के लिए। महिलाओं में देख लीजिए तीन सौ इक्कीस है और टोटल यहाँ पे तेईस सौ बीस है, ये सात सौ छियासी हो गया। ठीक, इसी तरह से आपका गणित में हो गया। यहाँ पे देखिए सामाजिक विज्ञान में, अभी आपने ऊपर जो सामाजिक विज्ञान देखा था वो कौन सा था, वो सिक्स टू एट यानी जूनियर वाला, मध्य विद्यालय वाला था। अभी ये सोचे जो एस एस टी आप देख रहे हैं सामाजिक विज्ञान, ये नाइन टेंथ तक देख रहे हैं यानी टी जी टी में देख रहे हैं। इसमें देखिए सात सौ पैंसठ आपका अनरिजर्व की है, एक सौ नब्बे जो है ई डब्ल्यू एस की है, तीन सौ उनचास अत्यंत पिछड़ा वर्ग की है, दो सौ इकतीस आपका पिछड़ा वर्ग की है, तीन सौ तेरह एस सी की है और बीस जो है आपकी एस टी की है। ठीक, इसी तरह से उन्नीस सौ बाईस टोटल हो गए, दो सौ पैंसठ आपका किसमें हो गया, अनरिजर्व की जो महिला है। तो महिलाओं के लिए यहाँ पे लगभग आपकी सीट कितनी हो गई जो आपके एस एस टी की है, लगभग ये आप काउंट करेंगे तो एक हज़ार प्लस आपका हो जाएगा। ठीक, तो अनरिजर्व की टोटल सीट एक हज़ार है। तो जो अदर स्टेट या बिहार की जो महिलाएं हैं जो अनरिजर्व में आती हैं उनके लिए टोटल एक हज़ार सीट है। और जो ओबीसी में है तो यहाँ पे जो जैसे कि आपके लिए ये जो महिला कैंडिडेट है उनके लिए कोई बाध्यता नहीं है कि वो पुरुष में नहीं जा पाएँ, लेकिन पुरुष को बाध्यता है वो महिला में नहीं आ सकते हैं। ठीक है, जबकि महिला पुरुष में जा सकती हैं, तो ये आप ध्यान रखिएगा। इसी के हिसाब से आप यहाँ पे अपने विषय का यहाँ पे देख लीजिएगा। ठीक है, संस्कृत हो गया, उर्दू, अरबी, फारसी, बंगला, ललित कला, नृत्य, शारीरिक शिक्षा, मैथिली, संगीत। अब यहाँ पे टोटल आपका मेंशन किया हुआ है। ठीक है, अब यहाँ से आप क्या करिएगा, स्क्रीनशॉट लेके वो भी देख लीजिएगा।
तो यहाँ पे विद्यालय अध्यापक राजपत्रित हो गए, मूल वेतन जो है आपका इकतीस हज़ार है, ठीक है, ये बेसिक आपका है। इसके अलावा जो आपको मिलेगा वो आपका भत्ता उत्ता सब मिला के पचास हज़ार समथिंग जाता है, ठीक है। जो इसके पहले आपका एक वित्त विभाग के द्वारा जो एक सूची जारी हुई थी जिसमें इन्होंने मेंशन किया था कि कितने पद हैं टोटल और उन पदों के अनुसार उनका जो मूल वेतन है वो कितना होगा और ये जो बिहार का वित्त विभाग है उस पर कितना भार करेगा, यानी कितना भारित होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ये हो गया। अब देखिए नाइन से टेन तक एक आपका ये स्पेशल एजुकेशन वाले हो गए, जैसे बीएड दो तरह के होते हैं, एक आपका नॉर्मल बीएड होता है, एक स्पेशल बीएड है, एक एनसीटीई वाला है, एक आपका आरसीआई वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपका जो मेंशन किया गया नौ से दस तक, तो नौ से दस तक में आपका सीपी जिनका जो प्रमस्तिष्कीय पक्षघात वाले हैं, तो देखिए स्पेशलाइजेशन भी आपका इसमें होता है, अलग अलग होता है। तो इसमें देखिए अनरिजर्व में छः हो गए, ठीक है, ई डब्ल्यू एस का है, पिछड़ा वर्ग का है, इसमें कोई सीट नहीं है बच्चों में, यानी स्टूडेंट में, लड़कों में। और ये आपका अनरिजर्व की महिला में कोई सीट यहाँ पे नहीं है। तो यहाँ पे पूर्ण दृष्टिबाधित यानी ब्लाइंड ब्लाइंडनेस जो है इक्कीस है अनरिजर्व में, ठीक है। यहाँ पे आपका सबसे ज़्यादा देखिए लो विजन वाला है, तो लो विजन वाले में कितना हो गया, ये आपका एट्टी सेवन टोटल है, ठीक है। महिलाओं का यहाँ पे आपका आप जिस कैटेगरी में आते हो वो आप यहाँ पे देख लीजिएगा। इसके अलावा देखिए टोटल इसमें सीटें कितनी है, दो सौ सत्तर हैं। अब यहाँ पे देखिए मेंशन किया गया है कि स्पीच एंड लैंग्वेज, ये आपका उसमें जो इनका बीएड है आपका फोर्टी जी का जो स्पेशलाइजेशन आप यहाँ पे देखते हुए चलिएगा, ठीक। टोटल यहाँ पे जो अनरिजर्व की है वो वन नाइन्टी फाइव है और यहाँ पे आपका महिलाओं का ट्वेंटी एट है और ये टोटल दो सौ सत्तर हो गया, ठीक। तो ये भी आपका हो गया। इसके बाद देख लीजिए यहाँ पे आपका जो मेंशन है टोटल पद कितने हैं, दो सौ सत्तर है स्पेशल वाले। अब यहाँ पे हम लोग आ जाते हैं इसके बाद पीजीटी का। अब देखिए इतनी वैकेंसी आपको कभी मिलेगी नहीं, ठीक है, चाहे आप किसी स्टेट में देख लें। पिछली बार जो आपका फर्स्ट ग्रेड राजस्थान की वैकेंसी आई थी सात सौ निन्यानवे सीटें थी ज्योग्राफी में पीजीटी की, वहाँ फर्स्ट ग्रेड यानी पीजीटी उसको कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए पीजीटी के बारे में अभी आप केवल सीटें देख लीजिए, आगे हम आपको बताएंगे कि आप एलिजिबल हैं नहीं हैं, कौन लोग डाल सकते हैं कौन लोग नहीं। जंतु विज्ञान में देख लीजिए आपका जो है आप यहाँ से देखते हुए चलिए, वनस्पति विज्ञान, रसायन शास्त्र, गणित हो गया, ठीक है। भौतिकी में जो आपकी सीटें हैं अर्थशास्त्र हो गया, भूगोल की बात कर लें, चूँकि यहाँ पे देखिए आप लोगों का बैच भी चल रहा है पीजीटी का, तो आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज्वाइन कर सकते हैं। जो हमारा ऐप है GS by Diwakar, उसको डाउनलोड कर लीजिएगा। बिहार जो स्पेशल है आप लोगों का वो मैं करा दूंगा, ठीक है। GS by Diwakar play store से मिल जाएगा, ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा। इसके अलावा अगर हम बैचेस से जुड़ना चाहते हैं आप सभी तो eight three one eight zero double one two three eight पर आप व्हाट्सअप कर लीजिएगा, ठीक है। वहाँ आपको कंप्लीट डिटेल भी मिल जाएगा, बैचेज की भी जानकारी मिल जाएगी। टोटल आपका एनसीईआरटी जो पढ़ाया जा रहा है वो हूबहू लाइन बाई लाइन एनसीईआरटी की किताब से ही पढ़ाया जा रहा है। ऐसा नहीं कि मैं उस पर आपको अलग से नोट्स प्रिपेयर करके पढ़ा रहा हूँ, बल्कि क्या है कि आपका हूबहू वही पढ़ा रहा हूँ। इसके अलावा जो वहाँ पे चल रहा है आपका, जैसे आप कंप्लीट कर लेंगे जब आपका क्या है कि पूरे टेक्स्ट बुक से, फिर उसके बाद आप आ जाएंगे साठ नोट्स पे। उसमें हमने साठ नोट्स हर एक का मेंशन कर रखा है, वो भी आपका प्रिंटेड है, उसको आप डाउनलोड करके प्रिंट कर सकते हैं, जितनी बार चाहें ऐप पे उतनी बार देख सकते हैं। और बहुत ही मिनिमम फीस में आप लोगों के लिए वो लॉन्च किया गया है। यहाँ पे देखिए आपका इसके बाद भूगोल में 208 सीटें हैं, किसके लिए, अनरिजर्व के लिए, ठीक है। 50, 86, 59, ये आप अलग अलग वर्ग का जो है इसमें आप देख लीजिए। यहाँ पे ऊपर हमने इसीलिए कर दिया। अब देखिए इसको मैं क्या कर रहा हूँ, हाईलाइट कर दे रहा हूँ आपका ज्योग्राफी वाला। तो यहाँ से आप ज्योग्राफी का देख लीजिए, ठीक। तो ज्योग्राफी में टोटल यहाँ पे आपका क्या मेंशन किया गया, 208 इधर हो गया, ये टोटल 501 हो गए, प्लस जो इधर एक सौ छाछठ, यानी कि जो आपका अनारक्षित में है यहाँ पे कितना है, 70 है, ठीक है। तो ये टोटल आपको क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है। और इसके अलावा कोई आपको डाउट्स लगेगा, अभी तो डाउट्स आपके ढेर सारे होंगे, तो पहले पूरा वीडियो देख लीजिएगा, फिर डाउट्स सारे क्लियर हो जाएंगे। उसके अलावा जो आपको लगेगा वो भी मिल जाएगा डिटेल उसका। 505 सीटें देखिए होम साइंस में यहाँ पे हो गया, 175 यहाँ पे है, ठीक। ये टोटल हो गई सीटें। जिस विषय में आपका है आप यहाँ से विषय का स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, या आप हमारा जो ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है GS online GS by Diwakar official करके, ठीक है, इसको आप ज्वाइन कर लीजिएगा। और यहाँ पे आपको प्रैक्टिस सेट भी फ्री में जो कराए जाते हैं वो टोटल आपको मिल जाएंगे। इसके अलावा हमारा जो दूसरा चैनल है स्टडी पी वाई क्यू, यहाँ पे ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जितने लोग बिहार का देने जाएंगे आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि स्टडी पी वाई क्यू पर कम से कम 2000 प्रश्न हमने कराए हैं, टोटल वो आपका फ्री ऑफ कॉस्ट है, कुछ आपको वहाँ पे पेमेंट नहीं करना, बस आपको देखना है जाके। चलिए अब आते हैं हम लोग इसके थोड़ा सा डिटेल्ड में कि कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, कौन लोग नहीं कर सकते हैं।
ठीक, यहाँ पर देखिए जो दिया है कि मध्य विद्यालय के स्नातक कोटि के विद्यालय अध्यापक तो इनके लिए आरक्षण का ये कमीशन पे उपलब्ध है। इसके अलावा विज्ञप्तियों की रिक्तियों की संख्या देखिए क्या दिया है, औपबंधिक है, घट बढ़ सकती है, यानी जो आपका अभी बा, बाकी है, अभी जो आपका एक सत्तर भरी गई तो इसमें टोटल भर नहीं गई, इसमें लगभग आपका सेवेंटी के आसपास खाली है, ठीक है, या मान लीजिए फिफ्टी के आसपास खाली होंगे तो ये भी आपका टोटल हो जाएगा एक लाख बीस हज़ार समथिंग। तो ये क्या कह रहे हैं कि घट या बढ़ सकती है सीटें, तो अभ्यर्थियों की संख्या के अनुरूप परीक्षा का संचालन एक से अधिक चरणों में आयोजित किया जा सकता है। ठीक है, अब देखिए क्या दिया कि शिक्षा विभाग के अंतर्गत विद्यालय अध्यापक के पद पर नियुक्ति हेतु जो अनिवार्य योग्यता है वो क्या होनी चाहिए। पहला तो आप इंडिया वाले हो, यानी भारत के लोग हों। इसके अलावा विद्यालय अध्यापक के पद पर नियुक्ति हेतु राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा समय समय पर निर्धारित शैक्षणिक या प्रशैक्षणिक योग्यता धारित करते हों। विशेष विद्यालय अध्यापक के लिए अर्हता भारतीय पुनर्वास परिषद के अनुरूप अनुमन्य है, यानी ये आपका आरसीआई हो गया, ये एनसीटीई हो गया। ठीक है, तो यानी कि इसके द्वारा जो आपका बीएड कराया जाता है वो आपके पास डिग्री हो। राज्य सरकार अथवा केंद्र सरकार द्वारा समय समय पर आहूत शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण हो, यानी कि जो आपका ये स्टेट हो गया, ये आपका सीटेट हो गया, ये आप पास हो। तो यहाँ पे देखिए मेंशन किया गया है कि जो सिक्स टू एट वाले हैं इनका सीटेट पेपर टू क्लियर होना चाहिए, या ये बिहार का जो टेट का पेपर टू है वो क्लियर कर रखे हों। माध्यमिक विद्यालय के अध्यापकों, विशेष विद्यालय के अध्यापकों के लिए जो एस टेट है पेपर वन, ठीक है, इसके अलावा ये क्लियर हो। माध्यमिक का मतलब क्या हो गया, नाइन टू टेन। उच्च माध्यमिक में देखिए पेपर टू यानी ग्यारह बारह यानी पीजीटी के लिए, ये हो गया आपका जूनियर के लिए, ये हो गया आपका टीजीटी के लिए, ये हो गया आपका किसके लिए, पीजीटी के लिए। ठीक, इसमें दिया है कि परंतु 2012 से पूर्व जो शिक्षक हैं उनके लिए दक्षता परीक्षा उत्तीर्ण होंगे के लिए पात्रता परीक्षा में उत्तीर्णता अनिवार्य नहीं, यानी कि जो इसके पहले 2012 के पहले वाले हैं उनके लिए ये कोई कंपलसरी चीज़ें नहीं है। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए एक शिक्षा विभाग का पत्रांक है, इसमें 17 जून वाला जो है इसमें स्पष्ट किया गया कि सीटेट अभ्यर्थियों के लिए बीटेट यानी बिहार का टेट 2017 के लागू प्रावधान के लिए सामान्य कोटि के अभ्यर्थियों को न्यूनतम यानी 60 परसेंट मार्क्स जो आपके जनरल कैंडिडेट हैं, पिछड़ा वर्ग या अत्यंत पिछड़ा वर्ग सामान्य कोटि की महिलाओं के लिए 55 जो कम कर दिया गया था, यहाँ ध्यान दीजिएगा जो महिला है इनके लिए पाँच परसेंट की छूट है। ठीक, यानी सीटेट में जो आपके मार्क्स हैं वो अगर आप अनरिजर्व के हैं सिक्सटी परसेंट हो, पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग या सामान्य कोटि की महिला के हैं तो आपका पचपन परसेंट अंक प्राप्त होना अनिवार्य है। एस सी एस टी या पी एच है तो आपको फिफ्टी परसेंट प्राप्त करना है। ठीक है, आगे देखिए यहाँ पर दिया गया है कि जो एन सी टी ई है समय समय पर निर्धारित शैक्षणिक प्रशैक्षणिक योग्यता धारित करता हो, विशेष विद्यालय के लिए आर सी आई के लिए हो, अब यहाँ पे देखिए दिया है कि छः से आठ तक के विद्यालयों के लिए विषयवार पद जो है क्या क्या होंगे, गणित और विज्ञान वाले एक साथ होंगे इसमें छः से आठ तक में। जो आपका सामाजिक विज्ञान के जो विद्यालय हैं यानी सोशल एसएसटी वाले जो हैं वो इसके लिए हो जाएंगे, भाषा विद्यालय अध्यापक अलग हो जाएंगे, ठीक है। तीन पार्ट यहाँ पे दिया है। नियुक्ति हेतु न्यूनतम शैक्षणिक या प्रशैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए, ठीक। यहाँ पे दिया है कि जो सिक्स टू एट है इनके लिए क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, यानी कि जो आपका सिक्स टू एट वाले हैं वो कौन फॉर्म इसको भर सकते हैं। यहाँ पे ध्यान दीजिए सिक्स टू एट के लिए है कि आपके पास जो है दिया कि विश्वविद्यालय अनुदान यानी यूजीसी से जो है आप डिग्री हो, मतलब बीए हुए किए हो आप, प्रारंभिक शिक्षा में द्वितीय वर्षीय डिप्लोमा हो, यानी कि दो साल का आपका डिप्लोमा हो, चाहे बीएड वीएड ये सब कर सकते हैं आप। कम से कम फिफ्टी परसेंट के साथ आपका स्नातक हो या आपका यानी कि ग्रेजुएशन या पीजी प्लस बीएड हो। इसके बाद देखिए फोर्टी फाइव परसेंट के साथ अगर आपका जो है यहाँ पे स्नातक है, और इसमें दिया है कि शिक्षा शास्त्र में एक वर्ष एक वर्षीय स्नातक बीएड जो इस संबंध में समय समय पर जारी किए गए, तो यहाँ पे आप देख लीजिए जो आपका हो। इसमें देखिए चार वर्षीय बी एल एड भी मान्य रखा है। इसके अलावा चार वर्षीय जो B A B S C B Ed B S C Ed ये सारा मान्य रखा है। इसमें न्यूनतम पचास प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक या एक वर्षीय बी एड विशेष शिक्षा, ये भी आपका इसके लिए मान्य है, ठीक है। ये आप ध्यान रखिएगा यहाँ ऊपर वाला कि ये कह रहा है कि जो स्पेशल एजुकेशन वाले हैं वो भी यहाँ पे मान्य हैं, ठीक। यहाँ पे देखिए दिया है ना बीएड विशेष शिक्षा, इसमें दिया है परंतु शिक्षा शास्त्र में डिप्लोमा विशेष शिक्षा में प्लस बीएड विशेष शिक्षा के लिए केवल आरसीआई द्वारा मान्यता प्राप्त पाठ्यक्रम होगा। ऐसी योग्यता प्राप्त अभ्यर्थियों की नियुक्ति के बाद प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में अध्यापक यानी आरसीआई द्वारा छः माह का विशेष परीक्षण प्राप्त प्रशिक्षण प्राप्त करना होगा। संबंधित विद्यालय अध्यापक को इस प्रशिक्षण को पूर्ण करने हेतु छः महीने का जो है ये सवैतनिक अवकाश भी दिया जाएगा। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पे क्या मेंशन किया गया, पहला ये ध्यान लीजिए ऊपर वाले में सिक्स टू एट में यहाँ पे आपका स्पेशल वाले भी मान्य है और नॉर्मल वाले भी मान्य है। कैसे, यहाँ पे देखिए मेंशन किया गया ना फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ ग्रेजुएशन और प्लस जो है एक वर्षीय बीएड या विशेष शिक्षा। और इसके अलावा देखिए जो बीएड हैं इनके लिए दिया है कि जो आरसीआई के द्वारा मान्यता प्राप्त पाठ्यक्रम होगा, और इसमें दिया है कि ऐसे योग्यता प्राप्त अभ्यर्थी की नियुक्ति के बाद जब इनकी नियुक्ति हो जाती है तो इनको जो है एनसीटीई के द्वारा जो मान्यता प्राप्त छः महीने का कोर्स है वो भी आपका यहाँ पे कराया जाएगा। छः से आठ तक के भाषा विषय के लिए स्नातक में ऑनर्स या जो सब्सिडरी विषय के रूप में संबंधित भाषा हो, ठीक है। छः से आठ तक में जैसे सोशल साइंस वालों के लिए क्या है कि स्नातक बीए में आपका इतिहास, भूगोल, राजनीति शास्त्र, दर्शन शास्त्र, अर्थशास्त्र, वाणिज्य, मनोविज्ञान, समाजशास्त्र, गृह विज्ञान में से कोई दो विषय स्नातक स्तर पर हो। ध्यान रखिएगा, अभी तक जो आप अदर स्टेट में देते हैं तो जो टीजीटी है उसमें आपका चार ही विषय होता है कि आपका हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस और इकोनॉमिक्स, ठीक है। लेकिन यहाँ पे कह रहा है कि सिक्स टू एट में यदि मान लीजिए आपका ग्रेजुएशन में हिस्ट्री हो, फिलोसफी हो, तब भी आप यहाँ पे एलिजिबल हैं। तो ये सारी चीज़ें ध्यान रखिएगा। गणित के लिए जिनका गणित है, भौतिक है, रसायन है, जीव विज्ञान है, तो इसमें से कोई दो जो पढ़े हों वो भी एलिजिबल हैं। छः से आठ तक के अध्यापक पद के लिए शैक्षणिक या प्रशैक्षणिक योग्यता में अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़ा वर्ग अभ्यर्थी की न्यूनतम जो है अर्हता में पाँच प्रतिशत की छूट दी होगी, ठीक है। इसके अलावा नाइन टेन तक देख लीजिए जो इनके लिए योग्यता है कि फिफ्टी परसेंट के साथ जो है आपका बीए या पीजी हो, ठीक है। इसके अलावा आप क्या करें, ये आपका एनसीटीई से बीएड हो। तो इसके अलावा यहाँ पे देखिए मेंशन किया गया कि फोर्टी फाइव परसेंट है और यहाँ पे अध्यापक शिक्षा परिषद, ठीक है, तो ये आप देख लीजिएगा यदि आपका है तो। बी एस सी एड जो फोर ईयर का है वो भी वैलिड है। शारीरिक शिक्षा विषय के लिए नाइन टेंथ के लिए यहाँ पे आपका जिनका फिजिकल एजुकेशन हो वो आप यहाँ पे देख लीजिएगा। और बी एड या एम पी एड जो भी आपका हो, संगीत विषय का हो गया, ललित कला हो गया, नृत्य का हो गया, यानी डांस टीचर का जो है। अब नाइन टेंथ से लेके यहाँ पे जो विशेष विद्यालय वाले अध्यापक के लिए आवश्यक शैक्षणिक योग्यता क्या है कि न्यूनतम फिफ्टी परसेंट अंकों के साथ किसी मान्यता प्राप्त से, यानी कि फिफ्टी परसेंट के साथ वो क्या हो, स्नातक की उपाधि उनके पास हो, यानी कि ग्रेजुएशन हो। और ये देखिए आपका आरसीआई से बीएड हो, ठीक। इसके बाद देखिए दिया है कि पुनर्वास के अंतर्गत ये दिव्यांग वाला, तो यहाँ पे आपको अलग से जो करना होगा सब सवैतनिक, यानी आपको वेतन मिलेगा और छूट मिलेगी कि जाके आप जो है छः महीना पढ़ के आइए, ठीक। नौ से दस तक के जो विद्यालय के अध्यापक हैं इनकी नियुक्ति आपका यहाँ पे ये होना चाहिए कि स्नातक स्तर पे फिजिक्स, ये आपका कंप्यूटर साइंस, सांख्यिकी, इनमें से कोई दो विषय में आपका क्या हो, ग्रेजुएशन हो, ठीक है। साइंस वाले जो हैं उनका यहाँ पे देखिए केमिस्ट्री में या आपका जूलॉजी में या बॉटनी में वो यहाँ पे पढ़े हों। इसके अलावा जो एसएसटी सामाजिक विज्ञान वाले हैं उनके लिए देखिए इतिहास, भूगोल, राजनीति, अर्थशास्त्र में कोई दो विषय में उत्तीर्ण हो जिसमें अनिवार्य रूप से एक विषय यानी एक चाहे इतिहास या भूगोल कंपलसरी हो। ऐसा नहीं कि आप इकोनॉमिक्स और पॉलिटिकल साइंस से अगर आपने यूजी कर रखा है तो आप एलिजिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि एक विषय के रूप में अनिवार्य देख दिया है, इतिहास या भूगोल में से कोई दो में से एक आपका होना चाहिए।
ठीक है, अर्थशास्त्र, राजनीति कोई दो विषय में आपका यहाँ पे, तो ये आप यहाँ से देख सकते हैं। भाषा से संबंधित जिनका ऑनर्स है वो भी आपका यहाँ पे एलिजिबल है। ग्यारह बारह के देख लेते हैं, यानी पीजीटी का एलिजिबिलिटी देख लीजिए, फिफ्टी परसेंट के साथ आपका बीएड हो, ठीक। इसमें आपका जो दिया गया है एनसीटीई के मिनिमम 2007 के अनुसार जो है ये आपका बीएड हो। इसमें देखिए आपका बीएससी एड यानी फोर ईयर वाला भी एलिजिबल है। अब यहाँ पे मेंशन किया गया है कि कुछ वर्ग समूह वाले, यानी कि जैसे मान लीजिए आपका विषय फिजिक्स में नहीं है, आपने न्यूक्लियर फिजिक्स कर रखा है, इलेक्ट्रॉनिक्स से कर रखा है, अप्लाइड फिजिक्स कर रखा है, तो भी आप फिजिक्स में एलिजिबल हैं। किसके लिए? पीजीटी के लिए। जिनका बायोकेमिस्ट्री है वो भी आपका पीजीटी के लिए है। इकोनॉमिक्स में, कॉमर्स में, जूलॉजी में, ठीक है, या बॉटनी जूलॉजी में जिनका ये उपरोक्त में से विषय, मैथ वाले में देख लीजिए, इन सभी में से आपका कुछ हो तो आप क्या है यहाँ पे एलिजिबल हैं, ठीक। तो यहाँ पे आप ये सारी चीज़ें तो जान ही गए हैं, फिफ्टी परसेंट आपका चाहिए ही होगा और सारा डिटेल आप यहाँ पे आके देख लीजिएगा। इसके अलावा हम लोग यहाँ पे बात करें कि जो आपका स्पेशल वाला आ गया, जो पिछड़ा वर्ग या पिछड़ा वर्ग कर, कल्याण विभाग के अंतर्गत जो सीटें हैं उसमें टोटल टोटल दो सौ चौंतीस सीटें हैं, ठीक है, सिक्स टू एट वालों का, यानी ये स्पेशल जो आपके बिहार के हैं उनके लिए ही है, बाहर के वाले, बाहर वाले यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका टीजीटी के लिए दो सौ अड़तालीस हो गए, और चूँकि पिछड़ा वर्ग का स्पेशल है तो वो वहीं के लिए है, अनरिजर्व के लिए उनका जो विभाग है अलग अलग। प्रधानाध्यापक के लिए देखिए इकतीस पद हैं यहाँ पे, और ये टोटल एलिजिबिलिटी का हो गया, ठीक है। हम लोग थोड़ा नीचे आ जाते हैं यहाँ पे। इधर देखिए आपका ये सिलेबस आपका ऊपर हो गया कि जो एग्ज़ाम का पैटर्न है, सिलेबस है, वो क्या होगा। यहाँ पे देखिए आपका ऑब्जेक्टिव टाइप एग्ज़ाम होगा, और इसके अलावा यहाँ पे मेंशन जो किया गया है कि विषय के रूप में भाषा में देखिए सामान्य अध्ययन यानी जीएस और विषय होगा, जिसमें 150 प्रश्न आएंगे। 30 क्वेश्चन आपका पार्ट वन यानी भाषा से होगा, ठीक है। दूसरे पार्ट में आपका 40 क्वेश्चन होगा और जो सब्जेक्ट का होगा 80 क्वेश्चन, टोटल आपका कितना 150 हो जाएगा, ठीक है। ये सभी के लिए है, तीन पार्ट होंगे, ध्यान दीजिएगा। पार्ट वन में आपका भाषा के रूप में है अंग्रेजी, हिंदी, उर्दू, ठीक है। तो इसमें से आपका मिनिमम जो है ये तीस मार्क्स जो है प्राप्त करना अनिवार्य है, ये कंपलसरी वाला हो गया। जो जीएस का है यहाँ पे देखिए गणित भी रहेगा आपका, रीजनिंग भी रहेगा, जी और जनरल साइंस रहेगा और जीएस भी रहेगा आपका, राष्ट्रीय आंदोलन, भूगोल, पर्यावरण। तो ये आपका एक तरह से जीके जीएस आप समझिए सामान्य पेपर। इसके अलावा देखिए यहाँ पे मेंशन किया गया कि जो सिक्स टू एट वाले हैं उनके लिए ये है कि एक विषय में जो आप चुनाव करेंगे, एक विषय पत्र, ठीक है, उम्मीदवार इन पत्रों में से किसी एक पत्र का चुनाव किया जाए, यानी गणित विज्ञान जब आप सामाजिक विज्ञान से करेंगे तो सामाजिक विज्ञान के प्रश्नों को सॉल्व करना होगा, ठीक है। तो ये हो गए पार्ट थ्री, इसमें कितने होंगे, अस्सी होंगे। उसी तरह से आपका यहाँ पे हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ और मेंशन किया गया, स्पेशली मेंशन कर रखा है कि उपरोक्त विषय पत्रों के पाठ्यक्रम S C R T N C R T से संबंधित होंगे, लेकिन इसका उत्तर, इसका स्तर जो है उम्मीदवार हेतु निर्धारित न्यूनतम अर्हता के आलोक में होगा, ठीक है। यानी कि सिक्स टू एट का जो आपका ये है, तो ये ग्रेजुएशन लेवल के इसमें प्रश्न दिए जाएंगे, लेकिन ये मान के चलिए कि सबसे ज़्यादा जो प्रश्न पिछले वाले में पूछा है सब आपका एन सी आर टी उठा के देखिएगा या एस सी आर टी देखिएगा, उसमें मिल जाएगा, एट्टी टू नाइन्टी परसेंट मिल जाएगा। सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र के एस सी आर टी से संबंधित होंगे, जो जी एस आपका पूछा जाएगा केवल एस सी आर टी से होंगे, लेकिन इसमें एक चीज़ और मेंशन किया है कि इसका स्तर उम्मीदवार हेतु निर्धारित न्यूनतम अर्हता के आलोक में होगा, यानी कि जो आपका ग्रेजुएशन है तो इस संबंध में ये होगा, लेकिन जो पाठ्यक्रम होंगे कैसे होंगे, एस सी आर टी बेस्ड होंगे, ठीक है। ये तो आपका हो गया। अब दूसरा देखिए यहाँ पे जो मेंशन किया गया है ये नाइन से टेन तक यानी कि टीजीटी के लिए है, तो टीजीटी में भी आपका कितना है, तीस आपका हो जाएगा हिंदी या जो भी आपके भाषा वाले हो गए, चालीस आपका जीके जीएस का हो गया, अस्सी आपके किसके हो जाएंगे, सब्जेक्ट के, यानी विषय वाले कितने हो गए, अस्सी हो गए। अब यहाँ पे आपके तीन पार्ट हो गए, वो सारी चीज़ें हमने बता दिया। अब देखिए जो आपका विषय हो, विषय में क्या है कि यहाँ पे हिंदी, बंगला, उर्दू, अरबी, फारसी, अंग्रेजी, गणित, ललित कला, ठीक है, सामाजिक विज्ञान। तो सामाजिक विज्ञान आप चूज करते हैं तो सामाजिक विज्ञान के प्रश्नों को सॉल्व करना होगा, ऐसा नहीं कि किन्हीं दो को करना है आपको, ठीक। तो इतना आपका क्लियर हो गया यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट आते हैं, ये आपका हो गया पीजीटी के लिए, देख लीजिए सेम पैटर्न आपका पीजीटी भी है और वही सारी चीज़ें आपका ये रहेगा, बस अंतर इतना है कि विषय में आपने जो चूज किया है, आप भूगोल लिए हैं तो भूगोल दीजिए, अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र जो भी लिए हैं, कोई एक विषय में आपको यहाँ पे देना पड़ेगा, ठीक है। प्रधानाध्यापक के लिए आप यहाँ पे देख लीजिए। अब एक चीज़ और नोट यहाँ पे मेंशन किया है कि जो भाषा है वो क्या है, भागे क्वालिफाइंग नेचर का, ये आपका जो है इस पे मेरिट नहीं बनेगी। इसके अलावा देखिए जो लिखित परीक्षा है आपका वस्तुनिष्ठ और एमसीक्यू बेस्ड होगा, गलत उत्तर पे यानी निगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं होगा, ये भी ध्यान रखिएगा, निगेटिव मार्किंग नहीं होगा।
ठीक, और पुनर्मूल्यांकन का भी कोई प्रावधान नहीं है कि आप दोबारा सोचे कि मूल्यांकन करा लें, तो ऐसा कुछ नहीं होगा। ठीक है, अब जो मेरिट लिस्ट बनेगी ये आपका देखिए लिखित परीक्षा के आधार पे भाग दो जो जीएस वाला पार्ट है और आपका जो सब्जेक्ट का पार्ट है, ठीक, इसी दोनों को मिला के यहाँ पे आपका बनेगा। इसमें देखिए इंटरव्यू वगैरह कुछ होगा नहीं, ये आपको पहले से भी पता है और सारा कुछ आपका यहाँ पे क्लियर हो गया है। और कोई डाउट्स अगर आपके पास हो तो आप पूछ सकते हैं। ठीक, इसके अलावा यहाँ पे सारी चीज़ें हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया है। जो प्रमाण पत्र हैं, आप जैसे स्टेट के अगर हैं बिहार के तो आप बिहार का जो है ओबीसी सर्टिफिकेट आप बनवाइए। ठीक है, और यहाँ पे देखिए जो और चीज़ें क्या मेंशन किया गया है कि जो आप स्वतंत्रता सेनानी जो भी हैं आपके लिए ये प्रमाण पत्र देना पड़ेगा ही। ठीक है, आधार कार्ड लगेगा, दो फोटो आपका। इसके अलावा जो है लिखित परीक्षा के दौरान भरे एवं डाउनलोड किए गए आवेदन की प्रति भी आपको ये ले लेनी है। ठीक है, ई एडमिट कार्ड यानी कि जो एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा उसकी प्रति भी आपको सुरक्षित रखना है। ठीक, फीस देख लीजिए दो सौ रुपये है, बायोमेट्रिक फीस के रूप में दो सौ रुपये अलग से प्रत्येक परीक्षा में ये आपका मेंशन किया गया है इसमें। यानी कि सामान्य अभ्यर्थियों के लिए सात सौ पचास है, दो सौ चार्ज अलग से, मतलब कि आपका एक हज़ार पड़ जाएगा। ठीक, अभी ये आपका डेट देख लीजिए, पाँच से लेके चौदह नवंबर तक ही भरना, यानी बहुत ही कम टाइम है, नौ दिन है। और इसमें देखिए आपका विलंब शुल्क के साथ आपका जो है सत्रह तक आप भर सकते हैं और ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ करने की तिथि दस को है। ठीक है, अंतिम तिथि ये पच्चीस को है। अब यहाँ पे देखिए आपका ये दिया है कि निबंधन एवं भुगतान प्रारंभ करने की तिथि, विलंब शुल्क का ये हो गया, ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ करने की तिथि ये है। तो वो आप साइट पे जाएंगे वहाँ पे मिल जाएगा सारा कुछ। ठीक, तो ये टोटल हो गया आपका क्या बिहार का, जिसकी हम लोग बात कर रहे थे, और सबसे ज़्यादा चर्चित भर्तियाँ यही हैं। और इसमें ये मान के चलिए कि आपका यदि होता है तो अगर आप यहाँ पे सेलेक्ट होंगे तो फरवरी मार्च तक ही आपकी नियुक्ति भी यहाँ पे दे देंगे। ठीक, और इतनी अच्छी खासी भर्तियाँ आपको फिर दोबारा मिलनी है नहीं, ये आपको भी पता है, किसी भी स्टेट की मैं बात कर लूँ तो। अभी आपका देखिए यूपी में जो हम लोग बात करें, अभी TGT PGT का जो पिछला फॉर्म भराया, अभी कोई सूचना यहाँ पे नहीं है कि आपका एग्ज़ाम कब तक होगा। असिस्टेंट प्रोफेसर का जो फॉर्म भराया गया TGT PGT के साथ, उसका भी कोई सूचना नहीं है। तो अभी आपके पास सबसे ज़्यादा सुनहरा मौका, सबसे अच्छा मौका यही है, तो आप यहाँ पे अप्लाई करके इसकी तैयारी कर सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जो आपका GS by Diwakar करके है एप्लीकेशन, ये डाउनलोड कर लीजिएगा। वहाँ पे आपको बिहार का जो पीजीटी का है पूरा सिलेबस के अकॉर्डिंग हम लोग वहाँ पे आपका कोर्स भी कंप्लीट करा रहे हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.